दोस्तों कि ऐसा देश से उस देश की कहरेंसी पर गणेश जी की फट्टू छपी हुई है और क्या आप लोगों पता है इतने लंबे बाल रखने वाला व्यक्ति कौन है और दोस्तों आप सबीने काजू तो जरूर देखाऊगा उसका स्टार्टिंग का रियलिस्टिक पिक ऐ ऐसा होता है दोस्तों इन फैक्ट को जानकर आपके मुझसे एक ही वर्ड निकलेगा वैस ओसम है फैक्ट नंबर 11 है दोस्तों जो सबसे बड़े बदले होते हैं उन्हें से एक बदला यह था एंडू फिल्ट्र वर्षर शोरग गांगली साल 2002 फरवरी के महीने में इंग्ले जीत गई थी और अपने कपड़े उतार के पूरे वानकेड़ स्टेडियम में उन्होंने इंडिया का मचाग बनाया था और गाइस फिर उसी साल कुछ महिने बाद जून महिने में मात्र चार महिने ही बाद टीम इंडिया मैच जीती और सोरग गांगली ने सेम वही टीशट उतार कर बदला पूरा किया और आखिर मैं ट्रोफी मैड इन ब्लू को मिली फ्यक्त नमर 10 है दोस्टो प्राइवेट फ्लाइए, प्राइवेट जट नाम का एक प्लैन होता है उससे आप एक मज़दार काम कर सकते हो दोस्टो उस प्लैन से आप एक करोड बीश लाख रुपे में न्यू इयर का जसन को दो बार सेलिब्रेट कर सकते हो Sydney Australia में New Year का जसन पहले बना सकते हो ऐसा धर्ती के मैप के करण होता है Sydney Australia पहले आता है उसके नियू योर्क आता है आप 24 गंटे से पहले ही वहाँ private plane से पहुँच सकते हो Fact No.9 है Kwazoo Hero बटाने नाम का एक Japanese हैरिस्टाल इसने सबसे लंबे बाल रखने का एक रिकोर्ड बना रखा है इसके बालों की लंबे तीन फिट आठ इंच जो की एक वर्ल्ड रिकोर्ड है Fact No.8 है गाईस यह पिक इंटरनेट पर बहुत ज़्यादा वाइरल हो रही थी इस पिक में आप एक emotional चीज देख रहे होंगे वही सैनिक उसी order में एक साइड यंग में और दूसरी तरफ old बढ़ापे में बैठे है Fact No.7 है गाईस आप सभी ने काजू को ज़रूर खाया होगा Fact No.5 है गाईस आप सभी ने जू जू जुरूर देखा होगा लेकिन आप सभी ने reverse जू देखा है Reverse जू में गाईस आपको एक गाड़ी में बैठा के जंगल में ले जाए जाता है और आपको जानवर देखने के लिए आते हैं मतलब गजब यार गजब Fact No.4 है गाईस 21978 को 4 से multiply करने पर इसका reverse नमबर आता है 87912 Fact No.3 है गाईस जो टीवी का डिजाइन है 1930, 1940, 1950 में, 1960 में, 1970 में, उसके बाद 1970, उसके बाद 1980, फिर 1990, फिर 2000, और आखिर में LCD 2010 में ये डिजाइन आया टीवी के इतने सारे डिजाइन दोस्तो Fact No.2 है गाईस आप लोग ने कभी सोचा है मंदिरों में गंटी क्यों होती है दोस्तो इसका एक scientific कारण यह है कि उसके जो घंटी का vibration होता है उससे हमारा concentration बढ़ता है इस कारण उसे मंदिरों में जाता है और उसका जो आकार होता है घंटी को बनाने का वो कुछ इस तरह का होता है जिससे हमारा जो left और right mind part होता है वो आपस में सक्तिसाली बने गाइस जो घंटी होती हो seven seconds तक vibrate होती हो और हमारे सेरी में जो seven point होते है वो भी इस घंटी का vibration से जागरित होते है फ्रेक्ट नमबर एक है दोस्तो एक ऐसा देश है उस देश की currency पे गनेश जी की photo छपी हुई है उस देश का नाम है इंडोनेशिया और गाइस वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें थैंक्स पर वाचिंग